बाबा की बताई हुई मार्क टू मॉडल और मार्क टू मार्केट वाली बातों को सुनकर सईदा हैरत से उनको देख रही थी और इससे पहले बाबा के कोई दोस्त मिलते और वो मसरूफ़ होते, उसने फ़ौरन अपना अगला सवाल कर डाला। बाबा, जैसा कि आपने कहा कि अगर किसी कंपनी के असासों की वो हैसियत या वैल्यू नहीं होती जो उन्होंने दिखाई हुई होती है तो उनको अपनी किताबें दोबारा बनवानी पड़ जाती हैं। इसका क्या मतलब हुआ? इसका मतलब ये हुआ कि अगर कंपनी ने अपने असासे कीमत से ज़्यादा या कम दिखाए हुए हैं तो अब जो वो नई किताबें बनवाएंगे उसमें उन असासों की सही कदर कीमत बताएंगे। ऐसा बहुत दफ़ा मुमकिन है कि अक्सर कंपनीज़ जब कोई असासा ख़रीदती हैं तो वो असासा उस टाइम पे बहुत महंगा होता है या उसकी वैल्यू बहुत ज़्यादा होती है, मगर वो वक्त के साथ साथ गिर जाती है, जिसकी वजह से अक्सर ये होता है कि कंपनीज़ को मुआफ़ी नामे के साथ अपनी बुक वैल्यूज़ को रिवाइज़ करना पड़ता है। यानी कारोबार बंद करना होता है? नहीं बेटा, इतने बड़े कारोबार को एकदम से तो बंद नहीं किया जा सकता, मगर अगर ऐसा होता है तो कारोबार को सबसे बड़ी मुश्किल ये आती है कि कर्ज़दार अपना पैसा लेने वापस आ जाते हैं, क्योंकि उनको ये दिख जाता है कि ये कारोबार शायद नुकसान में जा रहा है, तो ये ना हो कि उनके पैसे डूब जाएं। लेकिन फिर ऐसे में ये कंपनी कर्ज़ा कैसे उतारेगी? हम्म, ऐसी सूरत में कंपनी के पास सिर्फ दो रास्ते बचते हैं। पहला तो ये कि या तो वो ये ऐलान कर दे कि उसका दिवालिया निकल चुका है और हुकूमती इदारों को आगे सारा काम निपटाने दे कि वो कौन सा असासा कैसे बेचेंगे और कैसे फ़ैसला करेंगे, या फिर दूसरा रास्ता ये है कि वो किसी बड़े कारोबार या बैंक से कर्ज़ा लेकर कर्ज़दारों का कर्ज़ चुका दें और ख़ुद बाज़ार में अपना कारोबार बेहतर तरीके से चलाने की कोशिश करें। लेकिन बाबा, इतने बुरे हाल वाली कंपनी को कर्ज़ा देगा कौन? ये तो सच है बेटा, वैसे कर्ज़ा मिल जाता है उन बैंकों या कारोबारों की तरफ से जिनको इस कारोबार के बाज़ार में दोबारा कामयाब हो जाने का यकीन हो। मगर चलो तुम्हारी बात रखते हुए फ़र्ज़ करते हैं कि उनको कर्ज़ा नहीं मिला। अब ऐसे में कर्ज़दारों को पैसा वापस करने का बस सिर्फ एक ही रास्ता है। वो क्या बाबा? वो ये कि ये कारोबार अपने असासे बेच कर कर्ज़े उतारे।